हलो दोस्तों स्वागत है आपके अपनी यूटूब चैनल त्री लिटिल ट्यूटर में जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं केंद्री विद्याले में एडमेशन से संबंदित महत्पूर जानकारी लेकर आते रहता हूं और इसी कड़ी में आज एक अती महत्पूर जानकारी कराया हूं यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्पूर है और यह वीडियो देखने के बाद आपका केंद्री विद्याले से संबंदित ज्यान बढ़ेगा ऐसा मैं दावा कर सकता हूं तो इस वीडियो में हम बताएंगे कैसे होता है केवी में एडमिशन और सीट एलाट है कि केंद्री विद्याले में किसी बच्चे को सीट कैसे मिलती है तो इस वीडियो में मैं step by step उसी चीज को बताया हूं और समझाया हूं आपको यह वीडियो बड़े सयम से बड़े धैर से देखना होगा तभी पूरी प्रक्रिया आपको समझ में आएगा वीडियो को कहीं सब्सक्राइब करके रखें और आपके मन में अगर कोई प्रस आता है तो हमें कमेंट करें हम आपके करमेंट का जबाब देंगे लिभी वीडीयो को सेबस्कार करते हैं कि आपके बच्चे के एडमिशन के कितने चांस हैं। उदाहरा में हम कोई ऐसा केंदरी विद्ध्यारे लेंगे जिसमें 4 सेक्षन A, B, C, D है और प्रतेक सेक्षन में 40 सीट है। तो इस तरह उस केवी में कुल 160 सीट हुई, तो आज हम इस वीडियो में 160 सीट को खाली मान कर सीट एलाट्मेंट पर किया समझेंगे। तो हम पोई एक केंदरी विद्ध्यारे ले रहे हैं, जिसमें 160 सीट है इंट्री लेवल के लिए, वह इंट्री लेवल क्लास बन भी हो सकता है, बालवाट क्या भी हो सकता है, और उसी को समझेंगे कि कैसे एक बच्चे को सीट मिलती है, HC वाले को कितनी सीट मिलती है, HT को कै कैसे मिलती है, OBC को क्या मिलता है, जर्नल वाले को क्या मिलता है, केंदरी करमचारी को क्या मिलता है, राज्यकरमचारी को क्या मिलता है, जो नौकरी में नहीं है उनको कैसे मिलती है सीट, इसमें पूरे चीज को एक साथ सामिल किया हूँ, बड़ी मेहनत लगती है इसको बन को एक साथ रखा हूं, OBC-NCL को एक साथ, Scedule Cast को एक, Scedule Tribe को एक, और Total फिर एक साथ है, तो यहां मैं कारण भी होता देता हूं आपको, कि जर्नल, EWS और BPL को एक साथ, इसलिए रखा हूं, कि जो EWS और BPL होता है, वो कोई हो सकता है, वा OBC हो सकता है, जर्नल हो सकता है, SC हो सक हो सकता है, कोई भी हो सकता है, और जर्नल तो जर्नल है ही, इसलिए इन तीनों को एक साथ रखा हूं, और ऐसे ही रखा जाता है, और बाकी लोग को उनके कोटे के अनुसार, सीट दिया गया है, इसमें, जैसे OBC को 27% के हिसाब से 44 सीट, और सीडूल काश को 15% के हिसाब से 24 स और जो बची हुई सीट है, 80 सीट, टोटल 160 सीट, तो इतनी सीट हैं, जिन्हें मैंने उनके रेजर्वेशन के अनुसार बांट दिया है, अब बाकी जो कोटा हैं, वह लाटरी वाईज होते हैं, इसलिए बाकी कोटा यहां नहीं दिखाया हूं, जैसे कि PWD कोटा, SGC कोटा, यह 80 कोटा, वह लाटरी के थुरू आएगा, आप अभी आगे देखेंगे तो अच्छे से समझ में आएगा, तो सबसे पहले हम देखेंगे पहली लाटरी, जो पहली लाटरी होती है, वह होती है 80 कोटा का, तो 80 कोटा के ताहत 25% सीट भरना रहता है, तो 160 सीट में 40 सीट इस से आते हैं और 5 लोग सीडूल टाइब कास्ट से आते हैं और 40 की पूरी सीट भर जाती है तो यहां यह भी जान लेना जरूरी है कि यह सीट खाली नहीं रहती यह भर ही जाती है और पहली लाटरी में ही भर जाती है जो सबसे पहली लाटरी होती है वो आर्टी कोटा की लाटर अब होगी सेकंड लाटरी जो होती है PWD यानि दिभ्यांग के लिए तो इसमें हम मानेंगे कि जनरल EWS या VPL से दो बच्चे आयाते हैं OVC से एक, SC से एक, ST से एक और टोटल पांच सीट इनकी होती है पांच की पांचों भर जाती है अब हम देखेंगे कि अब कितनी सीट बच्ची तो जनरल EWS बीपिल में 63, OVC NCL में 31, सीडूल काष्ट में 15, सीडूल ट्राइब में 6, टोटल 115 सीट बच्ची हुई है और दो लाटरी हो चुकी है यह लाटरी आठ्वी लाटरी तक जायेगा और इसी तरीके से लिये जाते हैं जैसे मैं बता रहा हूँ इसको आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आते रहेगा अब होगी थर्ड लाटरी थर्ड लाटरी होती है काटिग्री वन category 1 होते हैं केंदरी कमचारी के बच्चे तो इनमें हम माल लेते हैं कि General EWS BPL से 33 बच्चे लिए जाते हैं OBC NCL से 16 बच्चे Sedul Cash से 8 बच्चे Sedul Tribe से 3 बच्चे और 60 seat इनसे फुल हो जाती है तो अब हम देखेंगे कि seat कितनी बच्ची तो General EWS BPL में 30 seat बच्ची OBC में 15 SC में 7 ST में 3 Total 55 seat अभी बच्ची है अब होगी 4th लाटरी जो होती है category 2 के लिए तो इसमें हम मानेंगे कि General EWS से 15 बच्चे आ जाते हैं OBC से 8 SC से 4 ST से 2 यानि 29 seat फिर भर जाती है 4 लाटरी में अब हम देखेंगे कितनी seat बच्ची है तो आप seat बच्ची है General EWS BPL में 15 OBC NCL में 7 Schedule Cast में 3 Schedule Tribe में 1 और Total 26 seat अभी भी बच्ची है अब होगी 5 लाटरी जो SC ST OBC के लिए होती है ये लाटरी अतीमहत्पूर्ण है इसे समझना भी आपके लिए अतीमहत्पूर्ण है यहां क्या होता है कि 5 लाटरी जो होती है वह केवल SC ST OBC यानि रिजर्ब कटिगरी के लिए होती है अब रिजर्ब कटिगरी में जितनी seat खाली रहेंगी वह यहीं भर ली जाएंगी भले ही उनको कटिगरी 4 से लेना पड़े कटिगरी 5 से लेना पड़े चाहे जिस कटिगरी में OBC, SC, ST के बच्चे होंगे उनको यहीं लाकर seat फुल कर लिया जाएगा और आगे से रिजर्ब कटिगरी में कोई seat नहीं रहेगी यानि 5 लाटरी में ही चाहे आप तीसरी सर्विस प्रियार्टी कटिगरी में आते हूं या चोथी में आते हूं या पांचवी में आते हूं और साथ साथ आप किसी रिजर्ब कटिगरी में आते हैं तो आपको पांचवी लाटरी में ही मौका मिल जाएगा अगर पांचवी लाटरी में आपको मौकान नहीं मिलता है तो आगे फिर आपको SC-STOVC का कोई फायदा नहीं मिलने वाला है फिर आप जर्नल में ही ट्रीट किये जाओगे क्योंकि SC-STOVC की सीट पांचवी लाटरी में ही फिल हो जाती है complete कर ली जाती है तो यहां मानेंगे कि general EWS BPL से कोई नहीं आएगा क्योंकि यह general के लिए seat नहीं है OBC NCL से 7 थे तो 7 वर जाएगी ST में 3 खाली थी 3 वर जाएगी ST में 1 खाली थी 1 भर जाएगी total reserve seat 11 खाली थी 11 भर जाएगी अब उसके बाद हम देखेंगे कि कितनी seat खाली है तो अब कहीं कोई seat खाली नहीं है केवल journal की seat खाली है जो की 15 seat है इसके लिए होगी 6th lottery जो होगी category 3 से तो category 3 से माने लिए 5 बच्चे आते हैं 5 seat फुल हो जाती है तो अब जो seat बच्चेगी वहाँ बच्चेगी 10 फिर category 4 के लिए होगी मान लिए इसमें भी 5 बच्चे आते हैं और 5 seat बच्च जाती है तो अब हम देखेंगे seat बच्ची है 5 तो इस 5 seat के लिए category 5 वालों की लाट्री होगी और यहां 8th लाट्री होगी 8th लाट्री होगी और इसके दोरा जो 5 seat खाली है वहाँ भी भर ली जाएगी इसके अलावा अब कोई seat खाली नहीं है और admission प्रक्रिया complete हो गई है यहां मैं एक चीज बताना चाहता हूँ कि इसमें हो सकता है कि 8th लाट्री तक ना जा पाए पहले ही complete हो जाए या 8th लाट्री के बाद भी seat बची रह जाए दोनों condition हो सकती है अगर 8th लाट्री से पहले complete होता है तो वही complete माना जाएगा और अगर 8th लाट्री के बाद भी बचा रहे आता है तो waiting वाले से बुलाया जाएगा और waiting से भी seat नहीं भरती तो उसके लिए दुबारा notification निकालने का प्रावधान है एक चीज मैं और जोड़ना चाहता हूँ कि इसमें एक SGC की भी लाट्री होती है इसलिए मैं इसमें सामिल नहीं किया हूँ SGC को क्योंकि वा एक साथ चलती रहती है और उसमें भी priority category लागू होता है यानि वो किसी लाट्री में भी seat alert हो सकती है तो किसी लाट्री से जितना कोटा SGC का है उतना कम करके वो SGC में आयाता है तो इसलिए उसे मैं नहीं बताया हूँ क्योंकि उसको बताने से confusion बढ़ सकता था लेकिन SGC का कोटा होता है और अंतिम लाट्री SGC की ही होती है और उसके लिए seat reserve रखी जाती है तो उमीर करता हूँ कि आपको लाट्री प्रक्रिया समझ में आ गई होगी seat alertment प्रक्रिया समझ में आ गई होगी क्योंकि इसे मैंने बहुत अच्छे से समझाने की कोशिस किया है फिर भी यह उदाहरान के वर आपको प्रक्रिया समझाने के लिए बताया गया है seat alertment प्रक्रिया पर पूरा अधिकार केंदरी विद्याले संगठन का होता है और उनका निर्णय ही अंतिम होता है तो जैसे मैं इसमें बता दिया हूँ कि जो अंतिम निर्णय होता है वह केंदरी विद्याले संगठन का होता है लेकिन इसी तरीके से seat alert की जाती है और प्रक्रिया समझाने के लिए मैं यह उदाहरान लिया हूँ इसमें seat कम जादा भी हो सकती है लेकिन प्रक्रिया यही है एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक seat घरती जाती है और लाट्री निकलती जाती है जब तक कि seat zero न हो जाए उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इससे like and share करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें थैंक यू थैंक यू फार वाचिंग